कि हलो प्रेंट यंके ठीड़ी किलाशित में मुक्रिस बहुत बहुत स्वागत है आपके कहने के अंसार मैं आपको एक रिजनी के चप्टर लेकर आया हूं जो बहुत सिद्दत से में तुमको पढ़ाऊंगा सभी लोगों को एक टाइप से जो रिजनी कानी इस लेवस में एस पूरा बिस्तार से आप सोनी रिजनींग पढ़ाऊंगा रिजनींग देखिए बच्चों कोई सब्जेक्ट है नहीं है रिजनींग के बारें थोड़ा से एक नड़े बताना चाहता हूं रिजनींग बच्पन से सीखा जाता है जो जैसे आपके पिता जी कहते हैं कि यह आप बच्पन से ही सीखा जाता है तो रिजनींग के अंतरगत में आप पहला चेप्टर लेकर आया हूं घड़ी जिसमें बच्चों को बहुत प्राबलम होती है मैं इसको बहुत सिद्धा से पढ़ाऊंगा आप एक एक चीज समझ में आता जाएगा ठीक आप चैनल को सब् करेंगा आप बताएगा कि रिजनींग जो आप फ़र्ट पार्ट आप मैं आज चालू करा किया हूं ठीक है इसमें कोई धिक्कात होगी तो आप बताएगा कमेंट करके रिजनींग के अत्तर का देखे बच्चों जो घरी होती है घरी में जो घंचे की सुई होती है थोड़ सेकेंड की सुई होती है तो इसके अंतरगत जो आपको प्रत्म पूंचे जाते हैं मैंने आपको लिग दिया है कि आपको नहीं घरी होगी आपको चार पार्ट मिलेगी एक पार्ट में आपको संपाती विप्रीत बीच का कौन बताऊंगा दूसरे पार्ट में जल परतिवि भलता था जब्रुए शुताँ है देखता है एक तो टाइम देखने में होता है घड़ ताइम की साथ साज माय। ंंगल बनतां है एंगल अंगल और यह दोनों आपको देखना है जब घंटे की सुई पूरे बारा जब घंटे की सुई जो होती है पूरा बारा घंटे की भूम जाती है तो बच्चों 360 अंस का कॉल बनता है पूरा तो कहिनिक मलेश में बताना जाते है थोड़ा से 12 घंटे में 12 घंटे में 12 घंटे की 12 घंटे में या तुआ पाई से सुनगी एक घंटे में 12 घंटे में नूर दाज जो लिख लिएगा इंपार्टे है एक घंटे में घंटे की सुई 30 अंस का कॉल बनता इसको में सया रखेगा जब बीच का कॉल आपको बताऊंगा तो इसका युदू बहुत आए एक मिनट में मिनट की सुई 6 अंस का कॉल बनाती। अर्था इस खाजे की वीच में एक मिनट होता है इस मिनट की वीच में 6 अंस का कॉल बनता है। अगर एक घंटा हो जाता है तो इसमें 30 अंस का पॉल बनता है एक मिनट जब होता है तो 6 अंस का पॉल बनता है इसको आप ज़रूर ध्यांस देखिएगा गली का यूद टाइम और इंकर देखने में आपको पहला टाइब आपको बताएंगे इसमें फ्लस अपूल नियम बता देते हैं गली की दोनों सुन्या कब संपाती होती है पार फर्ट में आप इसको देखिएगा विस्तार से डगेते एक चीछ समझ में आएगा आपको गली क दोनों सुन्या कब संपाती होती है संपाती ही सोता ओवरवाइटिंग एक पड़्व जो यहां पर प्रस्क जीछ जम कुंसता है तो घंटे मिनट से समझ को यह मतली नहीं होता ध्याम में आपको प्रस्क बंगता है घंटे मिनट समझ में चाहिए तो कहने मतलब जो घंटे की सुई है घंटे की सुई इसमें है आप जो काफी पें जरूर निकाल कर यह जो नियम मापक में बताता जाता हूं आप इसको लिखते जाएगा एक नोट्स जाप जरूर बनाएगा कि नोट्स बनाएगा कि आप अभी भी इसको रिवीजन कर सकते हैं हर चेप्टर का विस्तास से एक गंटे की सुई है एक कर लेगा होती है देखिए बचंचे जो जाती है तो टाइम जो हमारा होता है जीरो मिनट्ट वहता है एंगल जो बनता है कोई बी एंगल इसकर महीं बन अमारा कोई दियंकर लेगाना इसलिए जीरो होता हो ह। है अब इसमें देखतें एक घंटे में एक बार संपाति होती है यह पूछ तरहें सब्सक्राइब एक गंटे में एक बार समपाती होती है, एक गंटे में एक बार समपाती होती है, तो बारा गंटे में बारा गंटे में बारा बार समपाती बना जाहिए, परंतो होता कितनी बार है, यहां पर ग्यारा बार हो रहा है, यहां तो ग्यारा बार हो रहा है, ठीक होना चाहिए बारा बारागार मैं आपको पता हूँगा खाल पर संपाति घड़ी के दोनों संपाति नहीं होती। तो जब मिनट की सुई चलेगी दीरे दीरे यहां आएगी तो बारा से एक के बीच पे घड़ी की दोनों सुईया संपाती नहीं होती यह इसको ध्यान रखिएगा तापी विसको जरूर मोट कर लीजेगा ठीक अब कभी कभी कुश्टन पूझ लेता है एक बार यह फिंट कु कि एक सप्ताह में घरी के दोनों सुईयां कितनी बार संपाती होती तो जांगे हैं शोख को कि सब्सक् anytime सब्सक्राइब बच्चों तो साथ दून चवदा साथ दून चवदा एक पंद्रा एक सोच्वन बार संपाती हो जाए यह बहुत इंपार्टेक्ट प्रश्चन है यह बेसिक कुष्टन एक उस्ता भी रहता है चाहिए इसको ध्यान से निया को कर लिजेगा कि एक सफ्ता में घरी की दोनों संपाती होगी पूरा आपको क्वेश्चन निकशी है कि बेसिक एक्टम जड़ से आप में घरी बता हूँगा इसमें कोई दिक्कत होगी नहीं अब देखिए जो दूसरा टाइप बताता हूं अभी समें सवाल लेकर चलूंगा अभी थोड़ा बेसी चीत को छोटी-चोटी बता रहा हूं फिर से समदित आप को मैं कोस्टन आपको अब करवाता हूँ घरी की दोनों सुन्यक का विप्रीत होगी विप्रीत मीस होता है घरी की डोनों ठीचे जब बिप्रीत होगी बच्चो एकSoasio का कोण बनाएगी है कितने जुटह एक्ट्सो अश्यों कोण बनाए तो कहने मतलब तो देखी कुछ टाइम में मिनट होका 30 मिनट होगा इंगल जो बनेगा पर देख एक स्वासियन से बना आए पंचटका 30 यह तिक पांच पांच में को ताज पंचटका 30 जाएगा एक घंटे में एक बार विप्रीत होती है है बारा घंटे बारा वार होना चाहिए परंत यहां पर 11 वार दिया है तिक है मैं इसको प्रूप करके पिर बिप्रीत होती है तो चेज़े साथ के भी घड़ी के दोनुच नहीं होगी यह आप इसको नोट करके लिख लीजिएगा नोट साब जरूर बनाएगा अब हर बार आप पताता हूं कि नोट साब जरूर बनाएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिए बताएगा घड़ी के एक एक चीछित निचोड़कर रख दूंगा इसमें एक घंटे में एक बार उप्रीत होती है बारा घंटे मे बार बार बनाती है आप इसको घ्यान रखेंगा अब आई एक समकूर के लिए देख लेते हैं घड़ी की दोनों सुन्या का संपॉर बनाती है देखी बच्चों घड़ी की जब दोनों सुन्या संपॉर बनाएगे यहां से तो इस टाइम जो रहेगा आपका पंदरा मिनाट का टाइम रहेगा तीक आए एक एंगल बने रभ्यास का एक घंटे में दो बार आदे की बहुत इसमें एक घंटे में पार होती है एक घंटे म गटीं के दोनसुन्या दो बार सम्कून बढाएगी कि हुआँ का निये कहां पर कैसे हो गई में बारा गंटे में 22 बार सम्कून बढाएगी दिना 24 यह आप बता देना चाहता हूं तीन और चार की बीच नव और दस के बीच है सब्सक्राइब इसको विश्टाइब बताता हूं सम्झाता हूं चलते हैं आप लोग इसको नोट में ज़रूर बनाते जाएगा अब अगला टाइब जो कुष्टन आपनी जा मेरे से कुछता है उसको लेकर चलता हूं अगर आपको कोई दिक्कत होगा तो कमेंट जरूर करिएगा शेयर करिएगा दोस्तों में बताइएगा घरी के एक एक टाइब फर घरी का नहीं रिजरेजनी को कोई भी पार्ट होगा आप मेंटम सिद्धर से पढ़ाता जाओंगा चलते देखते हैं पहला टाइब टाइब फर्ट है एक ही ट्रिक से आप देखिएगा टाइब फर्ट में जो आप वता हैं घरी घरी की दोनों दोनों सुन्या कब संपाती कब संपाती होगी यह टाइब फर्ट है तो इसमें आपको पहड़ा प्रसमें देने जा रहा हूं जैसे घरी है बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा यह जैसे माली प्रस्ण दे दी जाए प्रस्टन में तीन तथा अब ही प्रस्ण आएगा आप पर्ट प्रस्टन ज्यान दिजिएगा प्रस्टन पुछेगा तीन तथा चार बजे के बीच घरी की घरी की दोनों अब सुन्या कावव संपाती संपाती वच्चों ऊवर्लाइपिंग में पोल सकता है जाम में तो इसमें आपको त्रिक मियाद रखिएगा बस तीन ज्यादा साथ पर्टिसा किसी त्रिक से ही आप घड़ी इन्दो जाए आप यहाद रखिए गाली यह बनाबर साथ बटे ग्यारा तो आपको पर्थम भंटा इसको लेना है अईसी में जैस्ट बुना कर देना बस तो हो जाएगा तीन मुझे साथ बटे ग्यारा अब इसको मुणा कर लेंगे तीन चंग अठारा चत्री नठारे एक स्वास्की हो जाएगा इसने हम भाग देंगे तो एक बार जाएगा साथ ग्यारा अच्छाक कर चार तो आप वाएगा चार ग्यारा मिनाएग ये अरथाथ आपको पर्थम घंटा लेंगे चलना आएं तो पर्थम घंटा की हिसाब से ही निखाना आएं 3 वजके 6 16 चार बटे 11 मिनट पर फज़ी कि दोनों सुध्या संपाती हो जाएगी एक ज़्यान रगएक प्रिका लिसके की सोल शफ़ी चार बटे 11 सेकंड इसको लिए तो नों सुध्या पर संपाती होगी कि तिन बज़ा से चार बटे 11 मिनट एकडम 10 से देखेए इसको समझें कि जो आपका पर्थाम घंटा दिया रहेगा इसी में 60 वटे 11 का गुणा कर देंगे तो आपको आजाएगा नी तीर बच कर आब इस तरह कोई कुश्चन आपको देगा जिसे माझे दे जाए में एक कुश्चन हम दे रहें जिसे देए नव आठ था नव आठ था नव बजे नव बजे की बीच कब संपाती कब संपाती होंगी तो बस या इसमें देखिए इसको गुणा करिये ना यह बराबर साथ बटे ग्यारा है ना इसमें लोग इसको बुणा करो आठ शांग तालिस चार्ट सवस्थी ग्यारा आप भाग दे दिए मुझे तो आता है पुरत बाग देकर में लीपी सकता हो प्रम दिखा रहा हो तो ग्याठ चुक्शोगालिस की कि यह हुगा जिए ग्यार ताइन ता तिरालिस सही साथ बटे ग्यारा मिनट बस इसमें अब को ध्यान देना है हां आपको यह बात रहो बता है तो इसमें प्रूप कर चुछ दिखाऊंगा कि देखो संपाती नहीं होड़ती अब देख दीजी कोश्चन अगला बारा तथा बारा तथा एक बजे के बीच बारा पूरा प्रस नहीं नहीं पारा हो इसे तो बारा तथा एक बजे पीर गई के दोनों सुन्या कव संपाती होंगी तो आप देखिए ना यहां पराबर बारा पहला घंटा ठीक है साथ बटे ज्यारा बच्चाब 72 ठीक है साथ को बीच इसको भाग देते हैं तो पाइसर चाह आप बच्चों आप बताएं पाइसर नहीं है साथ मिनट होता है तो यहां पर हम लिखेंगे बारा बज के बारा बज के 25 सही पाँच पटे ज्यारा मिनट यारी तो 65 हो गया ना 65 होता नहीं मिनट अग्र 70 होता है तो एक धन्टा निखर के रिच में चला जाएगा निशना मिनट इतना गरता है और 45 मिञ होना चाहिए बारा कि कुछ होना चाहिए तो कहां हो रहा है तो आप कोई दिख्कत हो और कमेंट करेंगे बताएगा तो आपको कोई दिख्कत हो घुए नहीं क्योंकि इसे बताऊंगा आप परेशान मत हो ये गाद चैनल को आप सब्सक्राइब दरूर करिएगा ताकि मैं कोई वीडियो डातों तो आप तक पहुं सके आप मैं दूसरा टाइप लेगा चलता हूं काभ विप्रीत होंगी काभ विप्रीत होंगी तो देखिए घरी है बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा वारा विप्रीत में सुनता एक्षोसिएंस काभ विप्रीत में तो इसमें देखिए हमने आप पताया था कि जो कि लिकित दोनुख मुझां क्यों नवीन बनाता स्टा यह व्हाव कि दोनुख करना है stellen ना ख्रूंच गूंक जाना है परन्ते तक जाना है विक्रस में कहेगा जिसको बेज मालने इसकों छोड़ए आपक रसंको में अगला पुश्टन अंदेर है जिसे चार तथा चार तथा पांच बजे के बीच चार तथा पांच बजे के बीच घड़ी घड़ी की दोनों का बीप्रीत का बीप्रीत होती है यह एक कोशन पट देनी है चार तथा पांच बजे के बीच घड़ी की दोनों सुन्य का बीच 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 आपको छे को बेश मानना है और परफांच घंटे तक भूं जाना है कहां था परफांच घंटे तके नहीं कि एक बज़े तक जो प्रस में कहेगा घड़ी किसा में घड़ी क्लाप वाई भूंती है एक अब यहां दूनेंगे इसको बेश मानते हैं क्योंकि हमने बताया कि घड़ी दोनों सुन्य अब सब दिप्रीत नहीं होगी छे को बेश मान अब नाउ डश ड़स तो कॉंजे ना फार रोला में बतायते साट बटे ग्यारा अब इसी में दस का गुणा कर दीजिए तो हो जाये कि आपको साट शेसो शेसो बटे ग्यारा अब इसी में भाग देगे तो घ्यारा पाचे पज़ पान पाँच आया अपी जिरो तो फिर घ्यारा पाचे यारे देए तो ग्यार्चव चवाले ग्यार चवाले चवाले शे आया इसको देंगे 54 सही 6 बटे 11 मिनाट अर्था कम इसको ऐसे दिखेंगे इसी को 4 बज के 4 बज के 54 सही 6 बटे 11 मिनाट तो 54 सही 4 बज के 54 सही 6 बटे 11 मिनाट पर घड़ी की दोनों सुन्या विपरी हो जाएं को इसार मिनाट ओप्र है यहीं के 5 बटे 14 फेंगे में तो 54 बज के घड़ी की दोनों सुन्यां का डिपरीद होती है तो आपको परतम खंटा ही जाएं कुलना और घड़ी की दिसा में भूंग जाना है तो आपको की दिस्यिक देखना है एक दो तीन चार पांच छे साथ नौ आपको अगर पता होना चाहिए घरी प्लाग वाइस गूंती है अटार टिके एक दो तीन चार पांच छे साथ नौ नव गयात यह पराबर नव उड़े साड़ वटी ज्यारा यह एक चीज की जर कर दोंगे तक शिद्धत से प्रहाओंग आपके साथ आप प्रंतु मेनत जिरूर करिएगा मैं हर एक पार्ट विस्ताथ प्रोप समझाओंगे नव शक्रच चवगन हो जाएगा पांसो चारीज मटे ज्यादा हो जाएगा इसको भाग देकर आप देख सकते हैं तो ग्यारत है ग्यारा पच्छे पच्छों में ज्या तो हो जायगा तो इसको आमें देंगे ती बजबी कि थी बजबी उन्चा सही एक बड़े ज्यारा मिना ऑग लुजे लगता होगा आप याता होगा विस्तार से अच्छे से नोट जोबर हो बनाएगा हर वार में हम पहसाथ हूं अब आपको मैंने बताया कि भूप करके भी दिखाऊंगा कि इसके भी प्रीद नहीं होती तो आप देख लीजिए चे तथा साथ बज़े की भी इसका मतला होता है जो नुदू सुन्यक का विभी प्रीद होंगी ठीक है तो आप को नी इसको लेकर चला है शेको बेशमाना है नहीं सब्सक्राइब गुंगना अच्छे तक आना है एक दो तीन चार पांच छे साथ नाव तस ग्यारा फारा तो बत्सांग 730,11 हाओ देंगे सब्सक्राइब तो फिर टो कि पसम अकर अवसम करें चांग आफ्ट बत्त तो फार विकी के साथ पांच सब्सक्राइब पांच पांच साथ बचके पांच सही पांच बटे ज्यारा मीना यह मिल जाएगा आपको देखो गुरूप पर के आपको भी दिखा जिए ठीक है अब आपको अगला टाइप देखना है थर्ड टाइप देखना है इसमें कब संकुन बनाएगी कब संकुन बनाएगी हाथ धन्ते और मिनेट की दोन सुने आपको बनाएकी तब संपून बनाएगी IGHान्य की छांते ही अने मिक हम बेसीक सीरչे बता रहे थे तो आपको बताएते कि तीन और चार नव और दस के भी घड़ी की दोनों सुन्या एक बार समखुण बनाती है तो आपको इसमें क्या करना है तीन को बेश मारना है तीन को एक बार बेश मारना है एक बार आपको नव को बेश मारना है क्योंकि समखुण में आपको पता है कि घड़ी की दोनों एक धैंटे में दो बार समखुण बनाती है यही टाइम में आपको तीन और चार नव और दस की बीच एक बार समखुण बनाती है बांकि हर बार से अब देखं़ाइब घ्रम जाएंगे जो नहीं गूम जाएंगे जिदा में परसमें घूनाइगे जो आपको भंता ये रहेगा इसे पुस्चन मैं आपको दे रहा हूँ जैसे दे देताओं बाला तथा एक बजे के बीच घड़ी की दोनों सुन्या कब संकूर बनाएगी यह पुआ तो आपको पहला देखना है इसको अब गड़ी की संकूर जाना यार खार मुए ही याल रखें साट बटे जारा मैं कोई सी चेंग करता हूं जा हर वार दोई वतातम साट बटे जारा शाट बटे जारा लेकर चलना है उसको इसको दिकतनी तीन टाइप आ जाएगा तो आपको नहीं इंडी से 12 आहें तो आपको नव प्रेश्च आतिम को बेश्माने नम को घड़ी तीसरं घुम्डा खुम्डा है तो नव को छोड देना है एक दो तीन टीन पर आपको बारा मिल गया है अंग इनको पर जिन के गुना कर देंगे दिद्रीत के सब्सक्राइब लिखेंगे इसको नहीं बारा बज़के बारा बज़के सोला सही चार बटे ग्यारा मिनट पर एक बार संपूर बनाएगी ठीक आप इसको देख लिए हैं अब एक वगतीन को बेश मान जी इस तीन को छोड़ देना है आगे यहां सचार से किना है बारा तक जा ग्यारा है एक दो तीन चार पांच सबहते हमको बेश मिल गयाँ जोभिया नहीं घुढ़ान नहीं यहां तक जाना है आपको एक दो तीन चार पांच छे साथ नव नव तक चैनल प्राबर नव बुड़े साट पीटे ग्यारा नव चका चववाह आप रपार तो जो ग्यार इसमें भाग दे दीजिएगा तो ग्याराइब आपको जी रोग के जिए अन्यान में इसको में सकते 49 एक बटे 11 मिनाड तो इसको फिलितेंगे बारा बज के बारा बज के उन्चास सई एक बटे ज्यारा मिनार में घरी की दोनों सुन्या क्या होगी सम दोनों घरी दोनों सुन्या संपोर बनाएगी एक एक चीज आपको विस्तार पूरों बता रहे हैं इसको आप समझेगा बनाएगा अब आपको समझे आ अगया होगा अब इसकी इसकी दोनों को आप देख दिजिएगा अगर 65 सरी आएगा तो समझेगे दूसरा एक बार बनाएगी आप 65 के अंदर ही आएगा इसको आप देखिएगा तो सम कोन के लिए कहता है तो आपको प्रसम को बताएं गुस्त हर नायको और 60 ग्यारा घूना करना है आपका नी इंसराव जायेगा आप अपने कई दोस्तों में सेयर करें बताईए अगर कमेंट करें कोई दिक्कत तो आप प्रणि कमेंट करें बताई आपका अगला पारट जाher मिलेगा जल गार पा मुसक्त को और यहाखाओ दिया गाओ अजया गाल डाथग द्हाऑ